किंग खान की फिल्म डंकी को लेकर Kapil Sharma का चौंकाने वाला रिएक्शन सामने आया है। फिलहाल बॉलीवुड से लेकर साउथ तक डंकी का क्रेज देखकर सबके होश उड़ गए हैं। बड़े बड़े दिग्गज सेलिब्रिटीज इस पर रिएक्शन दे रहे हैं। वही कपिल भी डंकी पर प्रतिक्रिया देते हुए किंग खान और राजू हिरानी की जमकर तारीफ करते हैं। कपिल कहते हैं कि शाहरुख खान की फिल्म डंकी बॉलीवुड इतिहास के सारे रिकॉर्ड तोड़ देगी। वही दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि डंकी को अमेरिका में 2000 से ज्यादा स्क्रीन मिल चुके हैं और बाकी देशों की मिलाकर डंकी दुनिया भर में 10,000 स्क्रीन पर रिलीज होने जा रही हैं। दोस्तों, ये बात इशारा करती है कि डंकी के आगे सलार को भारी झटका लग सकता है। वही शाहरुख खान की डंकी का क्रेज और हाइप आसमान को छू रहा है। दूसरी तरफ सलार भी तैयार खड़ी हैं। वही दोस्तों, डंकी में सिनेमा अलग लेवल का देखने को मिलेगा और खबर आई है कि ये फिल्म बॉलीवुड को बदल कर रख देगी। मक रही है। अब खबर आई है कि डंकी की डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी भी लॉक हो गई है। इसे पेन मरुधर ज्यादातर जगहों पर डिस्ट्रीब्यूट करेगी। इसी ने jawan को भी रिलीज किया था। वही वाईआरएफ भी डंकी भारत के अलावा America, Australia, Malaysia, Dubai, Britain, रूस, फ्रांस जैसे देशों में बड़े पैमाने पर रिलीज कर रहे हैं। वही दोस्तों, सलार के इस क्लैश दूसरी सबसे बड़ी ताकत है वो के जी एफ दो के रॉकी का पंद्रह मिनट का कैमियो है। इसीलिए उनको डंकी से टक्कर लेने का कॉन्फिडेंस आया है, क्योंकि दोनों ही बहुत बड़े स्केल पैमाने की फिल्म हैं और इस क्लैश से पूरी फिल्म इंडस्ट्रीज हिल जाएगी। दोस्तों, शाहरुख खान की jawan और पठान जब रिलीज हुई थी तभी इतना बड़ा रिकॉर्ड बना गई है कि किसी से टूटना मुश्किल है। वही डंकी और सलार की ये लड़ाई फैंस वार में बदल चुकी है। दो बड़े फैन बेस आपस में भीड़ रहे हैं, एक तरफ डंकी तो दूसरी तरफ सलार। वही बॉयकॉट वाले भी सलार की तरफ हो चुके हैं। दोस्तों, डंकी और सलार के फैंस आपस में एक दूसरे से बुरा बुरा मीम्स बना रहे हैं और उनको रोकना अब किसी के बस की बात नहीं है।